हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारा चैनल TrueTech Unboxing पे। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं एचपी का pavilion 15। सो गाइस, वीडियो का लास्ट तक बने रहें और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। सो गाइस, चलिए देखते हैं डब्बे पे क्या कॉन्फ़िगरेशन है, क्या मॉडल है और इसका कैसा लुक है। सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे आ जाता है HP pavilion laptop पंद्रह E H double zero three A U इसका मॉडल है। Ryzen 5 5500 प्रोसेसर है, पचपन सौ यू प्रोसेसर, पाँच सौ बारह जी बी इसमें आपको SSD मिल जाता है, साथ में सोलह जी बी का रैम मिल जाता है, विंडोज़ 11 के साथ है। ऑप्टिकल डिवाइस इसमें आपको नहीं मिलता है, फिंगरप्रिंट रीडर मिल जाता है। 15.6 स्क्रीन साइज में इसमें आपको फुल एच डी I P S ढाई सौ नीट्स के साथ मिल जाता है, साथ में इसमें आपको फिंगरप्रिंट भी मिल जाता है। सो गाइस, यहाँ पे आपका MS Office 2019 इसमें सॉरी 2021 मिल जाता है MS Office, साथ में इसमें विंडोज़ 11 अपग्रेडेबल मिल जाता है। सो गाइस, चलिए इसका देखते हैं मैन्युफैक्चरिंग कब का है। सितंबर 2021 का ये मैन्युफैक्चरिंग है और ये 2021 का लॉन्च, रिसेंटली लॉन्च laptop है। सो गाइस, अगर इसकी एम आर की, एम आर पी की बात करें तो पचहत्तर हज़ार तेईस रुपये का इसका एम आर पी है। और अगर इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो अप्रॉक्स ये sixty four to sixty three का इसका मार्केट प्राइस है। सो यहाँ पे आपको विंडोज़ 11 का स्टिकर मिल जाता है, यानी कि ये विंडोज़ 11 के साथ जो है फ्रेश पीस अगर आप लेते हैं, लेटेस्ट में अगर आप परचेज़ करते हैं तो विंडोज़ 11 के साथ ही आपको मिलता है। सो गाइस, डब्बे के अंदर मिल जाता है एक आपको सेटअप इंस्ट्रक्शंस, साथ में एक मिल जाता है आपका यहाँ पे आपको सीरियल नंबर वगैरह मिल जाता है, साथ में यहाँ पे आपको एचपी का एक पावर केबल मिल जाता है और साथ ही एक 65 वॉट का चार्जर मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एचपी का ये ओरिजिनल पावर केबल है, साथ ही यहाँ पे आपका 65 वॉट का एचपी का जो है आपका चार्जर मिल जाता है जो कि स्मॉल पिन के साथ आता है। सो अगर चार्जिंग टाइम की बात करें तो अप्रॉक्स 50 मिनट के अंदर आपका लैपटॉप जो है अप्रॉक्स 50% चार्ज हो जाएगा, यानी कि एक घंटे से 20 मिनट के अप्रॉक्स जो है आपका ये लैपटॉप चार्ज हो जाएगा। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं लुक जो है आपका बहुत ही खूबसूरत लुक है, प्रीमियम लुक इसमें मिल जाता है। यहाँ पे आपको एचपी का लोगो मिल जाता है और अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो मच बेटर बिल्ड क्वालिटी इसमें आपको मिल जाता है। साथ ही ये आपका मेटेलिक लुक, मेटेलिक बॉडी में यह है, मेटल फिनिशिंग इसमें आपको मिल जाता है, सिल्वर कलर का इसका आपका कलर मिल जाता है। यहाँ पे एक मेटल आप, आपका लोगो दिख जाता है, सॉरी एक डिवाइडर टाइप का दिख जा, दिख जाता है जो कि आपको लैपटॉप को और भी खूबसूरत बना देता है। सो गाइस, 15 इंच स्क्रीन साइज है इसमें आपका। बैटरी बैकअप की अगर बात करें तो इसमें जो है आपका अप्रॉक्स पाँच घंटा का अप्रॉक्स इसमें आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है। सो यहाँ से आप देख सकते हैं।
जो है आपका 15 का इस टाइप का लुक, कुछ इस टाइप का लुक देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आपका Ryzen 5 का 5500U प्रोसेसर मिल जाता है, यानी कि 6 कोर का प्रोसेसर मिल जाता है। साथ में आपको यहाँ पे एनवीडिया का आपका रेडियॉन का ग्राफिक्स मिल जाता है, AMD Radeon का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिल जाता है, B&O का साउंड मिल जाता है, फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे आपको मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आप ऑफिस का स्टिकर देख सकते हैं। अगर इस बॉडी की बात करें तो इसमें भी आपको जो है मेटल फिनिशिंग मिल जाता है, मेटल बॉडी मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको डायमंड कट टच पैड मिल जाता है डुअल गेस्चर फिंगर के साथ। सो यहाँ पे आपका HP pavilion का लोगो मिल जाता है, साथ में यहाँ पे HP का टोल फ्री नंबर मिल जाता है, व्हाट्सअप सपोर्ट भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। सो अगर कीबोर्ड की बात करें तो इसमें आपको चॉकलेट कीबोर्ड देखने को मिलता है, साथ ही इसमें आपको जो है बैकलाइट भी मिल जाता है। यहाँ पे आपको बैकलाइट मिल जाता है और यहाँ पे आपको साइड में पावर ऑन ऑफ बटन का बटन मिल जाता है, पावर ऑन ऑफ करने का। सो ओवरऑल यहाँ पे आपका लुक देख सकते हैं, कुछ इस टाइप से लुक आपका दिखता है। सो यहाँ पे एक HP का लोगो मिल जाता है और नीचे साइड में आपको थोड़े से बेजल्स देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं। अगर साइड बेजल्स की बात करें तो नॉर्मल बेजल्स आपको बहुत ही कम बेजल्स देखने को मिलता है। अपर साइड में भी बहुत कम बेजल्स देखने को मिलता है और साइड में भी आपको बहुत कम बेजल्स देखने को मिलता है। 15.6 स्क्रीन साइज इसमें मिल जाता है आपको फुल एच डी रेजुलेशन के साथ। यहाँ पे अगर कैमरा की बात करें तो इसमें आपका 720 का एच डी कैमरा मिल जाता है, साथ ही डुअल माइक के साथ आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो माइक है और 720 का एच डी कैमरा इसमें आपको मिल जाता है, जिसे आप नॉर्मल क्वालिटी का फ़ोटोज़ और वीडियोज़ बना सकते हैं। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ डिस्प्ले का तो इसमें एंटी ग्लेयर डिस्प्ले नहीं मिलता है, but full H D display मिल जाता है 250 नीट्स के साथ। सो चलिए देखते हैं इसका पोर्ट्स। सो यहाँ पे आपको H D M I ports मिल जाता है, साथ में एक यू एस बी मिल जाता है। यहाँ पे आपका सी टाइप मिल जाता है और सी टाइप फास्ट चार्जिंग भी मिल जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, साथ ही वहाँ पे आपको एक ऑडियो जैक मिल जाता है और एस डी कार्ड लगाने का मिल जाता है। सो नीचे साइड से कुछ इस टाइप का लुक आपको देखने को मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से नैरो डिस्प्ले का लुक मिल जाता है आपका लैपटॉप का। यहाँ पे आपको पावर ऑन ऑफ, सॉरी माफ़ करिएगा, यहाँ पे आपको चार्जिंग का मिल जाता है, साथ ही यहाँ पे एक यूएसबी मिल जाता है। अगर पीछे से बात करें लुक का तो कुछ इस टाइप का हिंज का लुक इसमें देखने को मिलता है, जिससे आपका हिंज लैपटॉप का छुप जाता है। सो बैक साइड में आते हैं और बैक साइड में यहाँ पे आपको मॉडल नंबर मिल जाता है, साथ में सीरियल टैग नंबर मिल जाता है। यहाँ पे आपको सीरियल टैग नंबर और मॉडल नंबर मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक फ़ैन देखने को मिल जाता है, प्रोसेसर फ़ैन मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको विंडोज़ 11 का लोगो मिल जाता है और यहाँ पे आपको दो स्पीकर मिल जाता है, यानी कि क्वाड साउंड मिल जाता है, जो कि B&O का साउंड मिल जाता है। B&O का साउंड क्वालिटी भी बढ़िया यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर बेजल्स, यहाँ पे अगर बात करूँ मैं पीछे की बॉडी के, तो वहाँ पे भी आपको जो है मेटल फिनिशिंग मिलता है, यानी कि मेटल बॉडी मिल जाता है। सो अगर वेट की बात करें तो इसमें अप्रॉक्स 1.6 के जी टू 7 के जी का वेट मिल जाता है इसमें। सो चलिए इसका बायोस देखते हैं और इसका आपको इंटरनल कितना स्टोरेज आपको अवेलेबल मिलता है, रैम का फ्रिक्वेंसी बताते हैं। सो गाइस, इसमें आप जो है आप रैम अपग्रेड कर सकते हैं, साथ में एस एस डी पाँच सौ बारह जी बी है, उसे अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें आपको रेडियॉन का ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है, बट ये अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। साथ ही अगर आप एक स्टूडेंट हैं और अगर आपका 60 का बजट है और अगर आप 6 कोर का प्रोसेसर परचेज करना चाहते हैं तो आप इसे परचेज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपका Ryzen का Ryzen 5 का 6 कोर का प्रोसेसर मिल जाता है। सो यहाँ पे आप मॉडल देख सकते हैं, सारा मॉडल यहाँ पे आपको दिख जाता है। यहाँ पे इक्कीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का इसका आपका प्रोसेसर, करंट प्रोसेसर स्पीड अभी जो है ये चल जा रहा है। यहाँ पे आपका रेडियॉन का ग्राफिक्स मिल जाता है, Ryzen 5 5500U processor मिल जाता है, इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिल जाता है। इसमें आपका दो जी बी का रेडियॉन का जो कि रैम से शेयर करके आपको मिलता है। सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेमोरी इंफॉर्मेशन में बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का इसमें आपको जो है आ, मिल जाता है। रैम का जो फ्रिक्वेंसी है बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का है। रैम आप इसमें सिक्सटीन जी बी रैम है, अगर आप उसे अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप इसे अपग्रेड कर सकते हैं सिक्सटीन जी बी तक, और आप अपग्रेड कर सकते हैं यानी थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे स्टोरेज आप देख सकते हैं पाँच सौ बारह G B N V M B M dot two का इसमें आपका एस एस डी है। हार्ड डिस्क इसमें आप नहीं लगा सकते हैं, लेकिन अगर एस एस डी आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो वन टेराबाइट तक हार्ड डिस्क आप इसमें हार्ड डिस्क एस एस डी जो है आप अपग्रेड कर सकते हैं। सो इसमें आपको एक साल का वारंटी मिलता है, जिसमें आपको होम सर्विस मिल जाता है, यानी कि आपके घर पे सर्विस मिल जाता है। सो गाइस, स्टडी पर्पज़ के लिए अगर अगर आपको कोडिंग के लिए लेना चाहते हैं या अगर आपको एडिटिंग करना है तो आप इसे लैपटॉप परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लैपटॉप है और ये बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला लैपटॉप है। So guys, thank you so much video video देखने के लिए। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो। सो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो या नहीं अगर आ, तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप subscribe करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। अगेन अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe करिए, कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए। और अगर आपको कोई भी सवाल है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम वहां पे आपको रिप्लाई करेंगे और उसका सवाल का जवाब देंगे। So thank you so much guys. बहुत ही खूबसूरत लैपटॉप है, अच्छा रेंज वाइज अगर आपका 60 का रेंज है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस इसमें मिल जाता है। So thank you so much.